नमस्कार, ज्योतिष आचार्य Pramil chaturvedi। मित्रों, 2024 के लोकसभा के चुनाव के मद्देनजर रखते हुए बहुत सारे हमारे फॉलोअर्स के ऐसे सवाल रहे हैं। परिवर्तन ही संसार का नियम है और भारतीय जनता पार्टी जिस प्रकार से अपने सुंदर और शानदार तरीके से अपना प्रस्तुतिकरण कर रही है, ऐसा आभास होता होगा आपको भी, क्या वन पार्टी सिस्टम का दौर तो नहीं आने वाला है? 2024 में क्या होने वाला है? बीजेपी के विपक्ष में कॉंग्रेस पार्टी क्या विपक्षी पार्टी के रूप में अपने स्वयं का प्रस्तुतिकरण कर पाएगी, अथवा क्या आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस पार्टी का स्थान लेने वाली है, या फिर ऐसा भी क्या हो सकता है कि भारतीय जनता पार्टी के विपक्ष में कई दलों का गठबंधन, महागठबंधन और समूहन तैयार होगा? यह भी सवाल होता होगा, आपके मानस पटल पर आता हुआ दिखाई पड़ता होगा कि विपक्ष पार्टी का विशिष्ट नेता, विपक्षी नेता कौन होगा। 2024 के लोकसभा के चुनाव में ऐसे बहुतेरे सवाल हमारे और आपके जहन में आते हैं और इसी संदर्भ में हमारे कई फॉलोअर्स के सवाल रहे हैं कि 2024 के लोकसभा के चुनाव के संदर्भ में बीजेपी अपना प्रस्तुतिकरण किस प्रकार कैसे कर पाएगी, अथवा कॉंग्रेस पार्टी का क्या होगा, आम आदमी पार्टी क्या राष्ट्रीय पार्टी के रूप में उभरती हुई दिखाई देने वाले उस गुंजाइश काल 2024 के लोकसभा चुनाव में स्वयं को पाएगी। कई दलों का समूहन और उस महागठबंधन, क्या कॉंग्रेस पार्टी जो विपक्षी पार्टी के रूप में अभी तक भारतीय राजनीतिक पार्टी, भारतीय राजनीतिक पॉलिटिकल सिस्टम के तहत जो विपक्षी पार्टी के रूप में कॉंग्रेस रही है, क्या उसका स्थान महागठबंधन लेने वाला है? ऐसे बहुत सारे सवाल और उन सवालों के जवाब के संदर्भ में हमने मेहनत करी है और माननीय मोदी जी, माननीय योगी जी, amit shah जी और माननीय rahul gandhi ji, congress पार्टी और बीजेपी पार्टी, भारतीय जनता पार्टी के जनपत्रिका को हमने बेस बनाया है। जब 2024 का चुनाव होगा तो उस मद्देनजर रखते हुए ग्रह गोचर की कैसी व्यवस्था होगी, परिवर्तन संसार का नियम है, क्या 2024 के आगामी और लंबे कार्यकाल तक, अंतराल कालखंड तक भारतीय जनता पार्टी सत्ता में रह पाएगी? ऐसे बहुत सारे सवालों का जवाब आपसे समय लेना चाहूंगा। 5 से 10 मिनट के अंतराल में मैं आपको स्पष्टीकरण करने की उस गुंजाइश काल में मैं प्रयास करता हुआ मैं आपके समक्ष प्रस्तुत होने की आपसे इजाजत चाहूंगा। कॉंग्रेस पार्टी और माननीय rahul gandhi ji की जन्मपत्रिका पर यदि दृष्टिपात किया जाए, शुरुआत करते हैं कॉंग्रेस पार्टी और माननीय rahul gandhi ji की जन्मपत्रिका क्या विवेचन कर रही है। आपको जानकारी है कि, क्षमा चाहूंगा, आपको जानकारी है कि 2 जनवरी 1978 दिन के 12 बजे दिल्ली के उस मुहूर्त काल में कॉंग्रेस पार्टी का गठन हुआ।
कॉंग्रेस पार्टी की जनपत्रिका के सापेक्ष बृहस्पति की महादशा में कॉंग्रेस पार्टी चल रही है, जो मार्च 2025 तक कॉंग्रेस पार्टी की जनपत्रिका से बृहस्पति की महादशा चलेगी और बृहस्पति केंद्र अधिपत दोष से पीड़ित है और कॉंग्रेस पार्टी की जनपत्रिका के चौथे सिंहासन भाव में बृहस्पति विराजमान है। और दूसरी सबसे बड़ी बात कि जो जनता का कारक शनि है, कॉंग्रेस पार्टी के हानि भाव अर्थात बारहवें भाव में, उस चुनावी समय की बात कर रहा हूं 2024 में जब लोकसभा का चुनाव होगा तो कॉंग्रेस पार्टी की जनपत्रिका के बारहवें हानि भाव में शनि गुजरते हुए और अगले क्रम में माननीय rahul gandhi जी की जनपत्रिका की बात किया जाए तो चुनावी समय में rahul gandhi जी, माननीय rahul gandhi जी की जनपत्रिका में मंगल की महादशा और राहु की अंतर्दशा की शुरुआत होगी, जो सितंबर 2023 से अक्टूबर 2024 तक यह दशा चलेगी। माननीय rahul gandhi जी की जनपत्रिका में मंगल और राहु से संबंधित उस दशा काल में इन दोनों ग्रहों के उस गोचरी व्यवस्था में यदि ध्यान दिया जाए तो 6 फरवरी 2024 से 23 अप्रैल 2024 तक मंगल मकर राशि और कुंभ राशि से गुजरता हुआ और राहु मीन राशि का रहेगा। चूंकि माननीय rahul gandhi जी की जनपत्रिका मकर लग्न की है, अर्थात मंगल और राहु और साथ में शनि पीड़ित अवस्था में रहेंगे। इसका तात्पर्य क्या है कि माननीय rahul gandhi जी को महागठबंधन में बंधने के लिए, पीड़ित करने के लिए मशगूल और मजबूर करेगा। वैसे भी देखा जाए तो माननीय rahul gandhi जी की जनपत्रिका में जो जनता का कारक शनि है, वह जनता का कारक शनि नीच की राशि में, मेष राशि में माननीय rahul gandhi जी की जनपत्रिका के चौथे सिंहासन भाव में विराजमान है और शनि की नीचता भंग नहीं हो रही है। अर्थात इसका परिणाम क्या निकलता है, जो ज्योतिषी तथ्य सामने आ रहे हैं, ऐसा भी हो सकता है कि कॉंग्रेस पार्टी एक विपक्षी पार्टी के रूप में आने के लिए मशक्कत और समस्या भाव में आए और कॉंग्रेस, कॉंग्रेस के स्थान पर ऐसा भी हो सकता है कि क्षेत्रीय दलों का समूहन एक विपक्ष में आता हुआ दिखाई दे। शनि न्याय नहीं कर रहे हैं। माननीय rahul gandhi जी की जनपत्रिका में मंगल और राहु विसंगति भाव में है ग्रह गोचर की व्यवस्था में, अर्थात ऐसा भी हो सकता है, ईश्वर करे कि ऐसा ना हो, ऐसा भी हो सकता है जो ज्योतिषी संभाव के रूप में है कि आज तक जो कॉंग्रेस पार्टी को जो मतदान की प्राप्ति हुई है उसमें कॉंग्रेस को सबसे कम वोटों की संख्या में सिमटना होगा। ऐसी ज्योतिषी संभावना, ज्योतिषी इशारे हैं जो आप तक अपने वक्तव्य शैली के माध्यम से आप तक यह अपनी बातों को पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं। कॉंग्रेस की बेहतर समय की शुरुआत समय किसी को बलवान बनाता है। मार्च 2025 से मार्च 28 का अंतराल, अर्थात मार्च 2025 से कांग्रेस पार्टी की जो जनपत्रिका है उससे शनि की महादशा में कांग्रेस पार्टी स्वयं को बहुत शानदार तरीके से अभिप्रेरित वाली उस अवस्था काल में एंट्री करेगी। अर्थात कांग्रेस पार्टी का भाग्योदय का जो फेज है, चरण है, कालखंड है, उसकी शुरुआत मार्च 2025 से मार्च 28 में बहुत बढ़त वाले उस कालखंड में कांग्रेस पार्टी एंट्री करेगी। ग्रह गोचर की व्यवस्था में जो मंगल और शनि की जो ट्रांजिट फेज होगी उससे मैं एक बड़ी भविष्यवाणी करने जा रहा हूं। 2022 अर्थात नवंबर 2022 से अक्टूबर 2023 के अंतराल कालखंड में नए नए कठोर कानून और नियम का निर्माण होगा, जिससे जनता प्रसन्नचित भाव में आएगी। यह भी ध्यान देने वाली बात है कि 2024 की लोकसभा के चुनाव के पहले ऐसा भी होने की प्रबल संभाव्य स्थिति कालखंड में हम एंट्री कर रहे हैं कि पीओके, जो पाक अधिकृत कश्मीर है, पीओके की कार्रवाई पूर्ण होगी और ऐसा भी हो सकता है देखने को मिलेगा कि पीओके भारत में संलग्न हो चुका होगा और दो हज़ार चुना-, 2024 के चुनावी काल में राजनीतिक मूल्य में बहुत सारे फेर बदल होते हुए दिखाई पड़ेंगे। अर्थात जो पॉलिटिकल वैल्यू है उस बहुत सारे बदलाव को हम बिल्कुल तथ्यात्मक तरीके से, व्यवहारिक तरीके से हम देखते हुए स्वयं को पाएंगे। अब बात करते हैं भारतीय जनता पार्टी की कुंडली में चंद्रमा की महादशा और बुध की अंतर्दशा काल। यह दशा काल फरवरी 2024 से जुलाई 2025 तक रहेगी। चूंकि बीजेपी की जनपत्रिका मिथुन लग्न की है और ग्रह गोचर की व्यवस्था में शनि और मंगल पर अगर दृष्टिपात करते हैं तो भारतीय जनता पार्टी की जनपत्रिका में शनि और मंगल ऐसे ट्रांजिट फेज में रहेंगे। अर्थात इसका तात्पर्य है कि भारतीय जनता पार्टी जनता से सीधे जुड़ाव रखेगी और ऐसा भी हो सकता है कि एससी, एसटी और धार्मिक व्यक्तियों को भी जोड़ने का सार्थक प्रयास भारतीय जनता पार्टी करते हुए पाएगी। ऐसा प्रबल इंडिकेशन की, ऐसी संभाव्य स्थिति की व्यवस्था बनती हुई प्रतीत हो रही है। चूंकि चंद्रमा की महादशा और बुध की अंतर्दशा ग्रहगोचर की व्यवस्था में <clears throat> शनि और मंगल की बहुत ही शानदार तरीके से एक भारतीय जनता पार्टी को अभिप्रेरित करती हुई उस अवस्था काल में एंट्री कराएगी। देखने पे आप महसूस करेंगे कि हम सब इसे फील करेंगे कि देश में एक पार्टी का सिस्टम चल पड़ा है। क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की ग्रहगोचर और दशा बहुत शानदार रहेगी। कांग्रेस का स्थान आम आदमी पार्टी लेने के लिए इसी चुनाव के बाद ऐसा भी फील करेंगे हम और आप फील करेंगे कि राष्ट्रीय पार्टी के रूप में उभरने हेतु तत्पर होगी, अर्थात आम आदमी पार्टी को 2024 के लोकसभा चुनाव में बढ़त मिलेगी।
माननीय मोदी जी की जन्मपत्रिका का विवेचन किया जाए तो <clears throat> जो वृश्चिक लग्न और वृश्चिक राशि की लग्न पत्रिका है, मंगल और शनि दोनों ग्रह चुनावी समय में अर्थात 2024 के लोकसभा के चुनाव के संदर्भ में हम देखेंगे तो ग्रह गोचर के अनुसार माननीय मोदी जी की जन्मपत्रिका के जनता और सिंहासन भाव में जो चौथे भाव की राशि कुंभ राशि है, वहां से प्लैनेट गुजरेंगे, अर्थात मंगल और शनि का गुजरना बड़ा गजब का रहेगा। अर्थात माननीय मोदी जी करिश्माई तरीके से पूर्ण विजेता बनकर उभरेंगे और ऐसा भी हो सकता है कि इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को सबसे अधिक, सब सर्वाधिक सीटों की संख्या की प्राप्ति हो जो आज तक नहीं हुआ है। मित्रों, माननीय योगी जी की जन्मपत्रिका जो सिंह लग्न और कुंभ राशि की है, दसम राज्य का अधिपति शुक्र, जो शुक्र की 20 वर्षों की महादशा है, 17 फरवरी 2024 से माननीय योगी जी शुक्र की महादशा काल में एंट्री करेंगे, जो 19 जून जो 2027 तक यह शुक्र की महादशा रहेगी। यद्यपि शुक्र वक्री होकर एकादश भाव में विराजमान है, अर्थात माननीय योगी जी को कार्य और जिम्मेदारी की बढ़ोतरी वाले उस कालखंड में आप एंट्री करने वाले हैं। केंद्र नेतृत्व में आपका तेजी से शुरुआत वाले उस कालखंड में आप एंट्री करेंगे। 2024 तक यह साफ हो जाएगा कि माननीय योगी जी जो संघ के <clears throat> हार्डकोर हिंदुत्व के एजेंडे को लेकर आगे बढ़ रहे हैं, एक शक्ति केंद्र के रूप में उभरेंगे। मित्रों, माननीय amit shah जी की जन्मपत्री पत्रिका की बात किया जाए, जो कन्या लग्न और मेष राशि की है, उच्च का राहु दशम केंद्र भाव में विराजमान है, बृहस्पति और शनि की दशा काल में आप चल पड़े हैं और मंगल और शनि का ग्रह गोचर बहुत शानदार है। अर्थात बिल्कुल एक निष्कर्ष के रूप में आप देखेंगे भारतीय जनता पार्टी अजेय रहेगी, सबसे अधिक सीटों की संख्या तक पहुंचेगी 2024 के लोकसभा के चुनाव में। चुनाव के पहले पाक अधिकृत कश्मीर भारत में शामिल हो चुका होगा और कॉंग्रेस विपक्ष की भूमिका में आने में असमर्थता को महसूस करेगी और कई क्षेत्रीय दलों का समूहन एक विपक्ष की भूमिका में होगा और ऐसा भी इंडिकेशन की प्राप्ति होगी कि विपक्ष में कोई नेता नहीं होगा, क्योंकि मंगल, शनि और राहु का जो ट्रांजिट फेज है, विपक्षी पार्टी कॉंग्रेस पार्टी माननीय rahul gandhi जी को सपोर्ट नहीं करता हुआ प्रतीत हो रहा है। एक राजनीतिक मूल्य में अलग प्रकार का परिवर्तन देखने को मिलेगा और कॉंग्रेस इस चुनाव में सबसे कम सीटों की संख्या तक सिमटने हेतु मजबूर होगी। कॉंग्रेस का जो ग्रोथ रेट होगा 2025 अर्थात मार्च 2025 से मार्च 28 के इस 3 साल के अंतराल में शनि की महादशा और शनि की अंतर्दशा काल में खुद को स्ट्रांगली तरीके से प्रस्तुतिकरण करने वाले उस कालखंड में कॉंग्रेस पहुंचेगी। माननीय योगी जी एक शक्ति केंद्र के रूप में उभरते हुए दिखाई देंगे। एक पार्टी सिस्टम को हम स्वीकार करते हुए उस कालखंड में लोकसभा चुनाव 2024 के उस अंतराल कालखंड में हम इसे फील करेंगे कि बीजेपी के अलावा और ऐसी कोई पार्टी विशेष नहीं है जिसको हम सपोर्ट कर सकें। मित्रों, लोकसभा का चुनाव आने वाला है। हमारी भविष्यवाणी, हमारी फोरकास्टिंग, जो ग्रह गोचर की व्यवस्था है, माननीय योगी जी, माननीय मोदी जी, माननीय amit shah जी, congress पार्टी और बीजेपी की जो जनपत्रिका है, ग्रह गोचर की जो व्यवस्थाएं हैं, मैं छोटे से अपने वक्तव्य शैली के विराम के लिए आपसे इजाजत चाहता हूं। नमस्कार।